तो आज हम आपके लिए लिए करा है सूपर टेस्टी और सूपर क्रिस्पी टू स्नेक्स की रेसिपी जिसका नाम है टूस्ट रोल और नमकीन सेव कटलेस बहुत ही इजी बानाना है और बहुत ही सिंपल तरीकते से बन जाते हैं तो असलाम अलेकुम जी बेस्ट कुईट आईट में आपका स्वावगत है जो भी हमाएं नए वीवर से प्लिस हमाई चैनल को लाइक किजिए शेयर किजिए और सब्सक्राइब किजिए तो चलिए कि पहले हम क्या करेंगे एक बाउल लेंगे उसमें हाफ केजी हम मैश की बॉल करके उसके चिलके उतार लिया अच्छी तरीके से मैशर से मैश कर लिया या फिर ग्रेटर से ग्रेट कर सकते लेकिन उसमें बिल्कुल भी लंप्स ना हो ऐसा हमें मैश करना है अब यहाँ पर अध्रक लस्तन और हरी मिर्च का पेस्ट लेंगे यादि इक्वल कॉंट पूर्ट ल मेंगे तीस्पून अबने पंज साबुट जीरा मेंगे दाओं मेंगे तीमें लालमेश्ट poulter का शाना होई लालमेश्ट पाउडर को यह साफ में कम यह जादा इस्पमाल इसंवाल कर सकते हैं दालना बहुत जरूरी है विल्कुल भी से रिपलेस नहीं कर सकत है या हम इसे मतलब कि इसकिप नहीं कर सकते है स्किप सब्सक्राइबीब क्रेटर से बहुत अच्छा क्रेट होगा मिक्स कर गदें के पर साइट मी रख देंगे अब इसका रहा बनाने के फिर से बाउल लेंगे इसमें हाफ कैजी मेरा दालेगे हाफ टीसुन भरकर इसमें आजवाइन लेंगे हमें अच्छा ऐसे हातों से क्रश कर लिया और क्रश करने के बाद में हम अजवाइन दालेंगे और फिर नमक दाले 갑ल नमक किताएं नमक lips के टा इसाफसां कमिया जादा करते हैं फिलुरह फिलन हम 1 टी स्पून इसमें नमक दालेंगे tack टो 2 टेबल स्पुन ऑयल डालेंगे ऑल above the ratio में किया हम अवल प्रहक्त होता है वैसे ऑपको टो टेबल स्पून कि आलेंगे जब यत इसमें साधा नॉर्मली जो हमारे पास में वाटर होता नॉ agrad तरांगे अब वाटर में ह Св अच्छी तरीख लेंगे कि नीट करना बहुत अच्छे तरीके से नीट करना और एक्दम इसका हाट डो बनाना इसको एक्दम बिल्कुल भी नरम डो नहीं बनाना या सॉफ्ट डो नहीं बनाना एक्दम हाट डो बनाना और फिर इसके हम रोटी बना लें अगर नरम हम इसका डो बनाएंगे तो उसे हम करना है कि हमने इस को ऑट डस करने के जरूरत ना इस तरीके से हम उसकी फतली एक रोटी बड़ी सी बना लेंगी जो भी dáर से पनती होड़ित zeg यह झी जो भी को में रोती बड़ी पन सकते हूं बरना सकते हूं इससे पास्तित करें पहाना यह बहुत अच्ही तरीके सेय फिर से हम एक रोटी बना के मैं रखते और इसके उपर अच्छी से चिपका देंगे जितने ब sixtell फिर आपको प्षे जय क्या जा है और यह फ्रेश प्राइस जैसे पतली पत्ली पतप्तियासरी का थे कि यह जो पट्टी यह बना लेंगे अगर आपको थोड़ी मोटी पसंद मोटीफ बना सकते हैं और अगर जाधी पतली पसंद पतली हम हाँ मतलब हाप इंच जितनी हम इसकी पट्टी बनाएंगे और बीच में से फिर एक कट्ट्टे देदेंगे ताकि जो है इसमें शेप shop बांगे करेंगे बहुत यह चाँज है इस तरीके से वहीं है और एक ट्रेलिंग आपको उत्यों हर गतते Không क्राइब करेंगे साथ वारे गैस पर एक मोटे तलेगी कड़ाई रखेंगे उसमें ऑईल रख देंगे यह ऑईल हमारा पहले भी यूस किया हुआ है क्योंकि अभी रमजान मेना है तो रोज फ्राइड आइटम बनी रहे तो इतना ऑईल हम फेक नहीं सकते ना था हम इसे रियूस कर लेंगे हम क्या करेंग इसलिए हम मामूली गोल्डन करेंगे यानि थोड़े गोल्डन करेंगे एकदम ब्रॉन नहीं करेंगे तो इस तरीके से हम सारे जितने भी टूêuसमों से हमने बना कर रखे और को हम fry कर देंगे तो I hope गाईς आपको यह recipe पसन आई हो गर आपको यह recipe पसन आई हो तो please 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 like करना, share करना, subscribe करना, साइड में जो bell बतन आता है उस call पर click का देना ताके आने वाले हर यूनिक से और अमीजिंग से रेसिपी की वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें वीडियो बाज करने के शुक्रिया का इस तो चलिए फिर हम अपने नेक्स रेसिपी मिलते हैं सबसे पहले हम क्या करेंगे एक बाउल लेंगे उसमें हाफ केजी हम मैश की हुए पोटेटो लेंगे हमने पोटेटो को पहले ही बॉइल कर लिया बॉइल करके उसके चिलके उतार लिया अच्छी तरीके से मैशर से मैश कर लिया या फिर ग्रेटर से ग्रेट कर सकते लेकिन उसमें बिल्कुल भी लंप्स ना हो ऐसा हमें मैश करना है अब यहाँ पर 3 टीस्पून भरकर हम अद्रक, लस्टन और हरी मिर्च का पेस्ट लेंगे यानि equal quantity में हम सारी चीज़े लेंगे और उसे पीस लेंगे तीन से चार हरी मिर्च, आठ से दस लस्टन की कलिया और एक इंज अद्रक करोकर हम पीस लेंगे और त्री टीस्पून भरकर लेंगे वन टीस्पून इसमें गरम मसाला लेंगे, हाफ टीस्पून इसमें हम हल्दी पाउडर लेंगे फिर वन टीस्पून भरके हम साबुत जीरा लेंगे इसमें वन टीस्पून भरकर हम लाल मेच पॉडर लेंगे लाल मेच पॉडर का हुई अपने टेस्ट के हिसाब से हम कम या जादा इस्तेमाल कर सकते हैं और फिर इसमें सॉल्ट दा लेंगे salt का हुई यह अपने टेस्ट की according कम या जादा फिलाल हम 1 teaspoon इसमें salt लेंगे और फिर हम क्या करेंगे 4 teaspoon भरकर हम corn flour लेंगे corn flour दालना बहुत जरूरी है बिल्कुल भी इसे replace नहीं कर सकते या हम इसे मतलब कि skip नहीं कर सकते दालना बहुत जरूरी है इसमें अगर टी सपून से नहाँ टेबल स्पून हो तो two tablespoon konflaur लेंगे और इसे थोड़ा सा मिक्स करेंगे اور मिक्स करने के बाद में क्या करेंगे two से three tablespoon भरकर बारी कुटी वी समार लेंगे one tablespoon भरकर हम इसमें पुदिना लेंगा कटा हुआ पूदी न दाल अप्षिनल है कि यगें पर हम और अकची तरीके सें जभी तरीक देश करने में पातले के हैं चेटार इसे और यह मतलब अग te हम इसके को डहलें निशके प्लावर शाइब करने हें में और के इसकें सथाइब सब्सक्राइब कर सकते हैं थोड़ा थोड़ा पानी आइट करेंगे और एक फोक की मदद से इस अच्छी तरीके से मिक्स करेंगे ताकि इसमें बिल्कुल भी लंप्स ना रहे अगर फोक ना हो तो आप जो हैंड विप्स होता है ना उससे मिक्स कर सकते हैं एक स्पून से भी मिक्स कर सकते हैं जो अवेलिबल उसके साथ में मिक्स कर सकते हैं रहनी कंसेस्टेंसी बनाने जो एक दम पतली आती है न उस तरीकी के अगर हम थोड़ी सी भी थिक बनाएंगे न तो इसमें आलू का मिक्षन जाते हैं आलू जो है टूट ज जानो हमने को किसी एक वे घरं में यह बहन हो बाना के रख्रापस पेस्ता हैं तो यह मोटी नमकीन के नहीं की ओपर देखने नाने 많 patio बहुöd दसे वोंढोस को प्रखागेंकर और और भी अदैया को थेpi कटलेट हम फ्राइब करेंगे बाकी के जो बचे हुए हम क्या करेंगे एक एर टाइट कंटेनर लेंगे और उसे स्टोर कर लेंगे जब भी हमारा मनो जब भी हमें ऐसा लगे कि आज हम कोई चीज बनाएंगे नहीं या रमजान का टाइम में कोई दीन इबादत की वज़े से दीन मिलता तो हम इसेен अपराra कर लेंगे इसे एक से देढ़ माहीं थी कर सकतेוס धिसे फ्रीजर में हम इसे अई स्टोर करना जाख यह बनाना है गी और जबनों चलंए सान करें पर नहीं करेंगे और फुल फ्लेम पर करेंगे तो अंदर मतलब फीलिंग काउन फिलावर मिला हुआ है ताकि जो टीक की है टूटे नहीं जैसे की कट लेटे तो फुटे नहीं तो जो इसलो फिलावर आप ऐसे जो है एकदम मीडियम फ्लेम पर फ्राय करें और धीरे धीरे फ्राय करें ताकि अंदर तक के अच्छी तरीके से पक जा वर्णा या अंदर से कच्छी रह जाएंगे हम इसी तरीके से धीरे धीरे जितने भी हमें कटलेट अभी यूस करना है उतना हम बनाएंगे हमने साथ से आठ कटलेट बहुत ही आसानी से और बहुत ही अच्छे से फ्राइ कर लिए कोई जादा ताम ज्याम करने के जरूद बढ़ी नहीं पड़ी और कितने क्रिस्पी बने हो भी हम आपको बताएंगे एक फोक के बदत से बहुत ही अच्छे और क्रिस्पी बनते हैं प्लिस प्लिस लाइक करना शेर करना सब्सक्राइब करना साइट में जो बेल बटन आता उस पॉल पर क्लिक कर देना ताकि आने वाले हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे वीडियो वाच करने के लिए शुक्रिया गाईस अलाह पेस